अब खेल जगत से लेकर जानकारी आप तक पहुंचाते हैं, जहां टीम इंडिया ने राजधानी दिल्ली में खेले गए तीसरे वनडे मुकाबले में साउथ अफ्रीका को सात विकेट से करारी शिकस्त दी है। इस जीत के साथ ही उसने वनडे सीरीज पर भी दो एक से कब्जा कर लिया है। इस जीत के बाद भारत को जीत के लिए 100 रनों का टारगेट मिला था, जिसे उसने 19.1 ओवर में हासिल कर लिया। वनडे सीरीज जीतने के बाद तो जश्न मनाना तो बनता ही था और भारतीय खिलाड़ी इसमें पीछे कहां रहने वाले थे। शिखर धवन ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो शेयर किया है, जिसमें खिलाड़ी बोलो तारा रा गाने वाले जमकर डांस करते नजर आ रहे हैं। इस वीडियो में टीम इंडिया के सारे खिलाड़ी नजर आ रहे हैं, जहां सोशल मीडिया पर ये वीडियो धमाल मचा रहा है। बोलो तारा रा गाने को दलेर मेहंदी ने आवाज दी है। इसी साल अगस्त महीने में जिम्बाब्वे दौरे पर भी जब भारतीय टीम ने वनडे सीरीज में मेजबानी की थी और मेजबान टीम का सफाया किया था, उस वक्त भी भारतीय खिलाड़ियों ने जमकर जश्न मनाया था। उस दौरान भारतीय खिलाड़ियों ने काला चश्मा पर जमकर ठुमके लगाए थे। खास बात ये थी कि उस दौरे पर शिखर धवन ही टीम के कप्तान थे और उन्होंने ही डांस वीडियो शेयर किया था। साउथ अफ्रीका पर भारत की जीत, उसको लेकर ग्राफिक्स के जरिए आप तक अहम जानकारी। टॉस हार कर पहले बैटिंग करते हुए साउथ अफ्रीकी टीम शुरू से ही प्रेशर में दिखाई दी थी। इतना ही नहीं, जिसका नतीजा ये रहा कि पूरी टीम 27.1 ओवर्स में महज निन्यानवे रनों पर सिमट गई। जाने माने मलान, हेनरी क्लासेन और मार्को जानसेन ही दोहरे अंकों में पहुंच पाए। यहां पर जो परफॉर्मेंस है साउथ अफ्रीका की टीम का, उसको लेकर जानकारी अब तक पहुंचाई जा रही है। हेनरी क्लासेन ने चौंतीस, मलान ने पंद्रह और जानसेन ने चौदह रनों की यहां पर पारी खेली। भारत के लिए कुलदीप यादव ने सबसे ज्यादा चार विकेट यहां पर लिए। वहीं शाहबाज अहमद, मोहम्मद सिराज और वॉशिंगटन सुंदर ने दो दो विकेट यहां पर लिए। जवाब में भारत ने 19.1 ओवर में तीन विकेट पर 105 रन बनाकर ये मैच अपने नाम कर लिया। शुभमन गिल के आठ चौकों की मदद से उनचास रनों की शानदार पारी यहां पर खेली गई। वहीं श्रेयस अय्यर ने नाबाद 28 रन यहां पर बनाए। जो परफॉर्मेंस है भारतीय खिलाड़ियों का वो जो नजर आए, उसको लेकर आप तक जानकारी पहुंचाई जा रही है। कुलदीप यादव को उनकी शानदार गेंदबाजी के लिए प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया। वहीं मोहम्मद सिराज की बात करें तो प्लेयर ऑफ द सीरीज वो रहे हैं। तो यहां पर जो प्रदर्शन है भारतीय खिलाड़ियों का उम्दा नजर आया। हालांकि भारतीय खिलाड़ी की जो टीम है वो यहां पर थोड़ा प्रेशर में शुरुआती दौर पर नजर आई थी, पर इसको लेकर।